ओम शांति। नमस्कार। इंद्रधनुष प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। आज की दुनिया में हम देख रहे हैं, औलाद अपने माता-पिता की देखरेख नहीं कर रही। गरीबों के बच्चे नहीं, अमीरों के बच्चे। अनाथ आश्रम में चले जाइए, पूछिए आपका बेटा क्या है, कोई कहेगा पायलट, कोई कहेगा इंजीनियर, कोई कहेगा डॉक्टर, कोई कहेगा अमेरिका में रहता है, कोई कहेगा अफ्रीका में रहता है, कोई कहेगा ऑस्ट्रेलिया में रहता है, बड़ी बड़ी पोस्ट पर है। कारण क्या है? आज हम अपने बच्चों को वो संस्कार नहीं दे पा रहे जिन संस्कारों की आवश्यकता है। इसीलिए किसी ने कहा कि हुजूर ने अजीब शौक पाल रखा है, घर में कुत्तों को और माता-पिता को वृद्धाश्रम में छोड़ रखा है। आज कुत्ते पालना कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी शान की बात है, लेकिन माता-पिता को वृद्धाश्रम में छोड़ना एक फैशन हो गया है। क्या ये हमारी संस्कृति है? एक कमाता था और दस खाते थे, आज दस कमाते हैं और दस का पूरा नहीं पड़ रहा। कहाँ चूक हो रही है, कहाँ गलती हो रही है, क्यों हमारी भावनाएं समाप्त होती जा रही है? क्योंकि कहीं ना कहीं हमने और सारी संस्कृतियों को अपने अंदर समेट लिया। कोई बुराई नहीं है, कोई बुराई नहीं है दूसरी संस्कृति को अपनाने में, लेकिन हर चीज को छान के लेना चाहिए। आज हम वही गलती कर रहे हैं। आज क्यों ये सुनने में आ रहा है, उतने स्कूल, इतने कॉलेज, उतने शैक्षणिक संस्थान नहीं खुल रहे, उतने वृद्धाश्रम, रिटायर्ड होम, बुढ़ा घर खुल रहे हैं। क्या ये भारतीय संस्कृति की देन है? नहीं। एक बुजुर्ग व्यक्ति और उनकी पत्नी एक स्टेशन पे उतरे, सुबह साढ़े सात बजे का समय था। इधर उधर काफी देर तक देखते रहे, ट्रेन चली गई, लेकिन वो बुजुर्ग दोनों दंपति इधर उधर देखते ही रहे और कुछ देर के बाद जाकर वो एक बेंच पे बैठ गए। चाय की टी स्टॉल वाला देख रहा था, बुजुर्ग दंपति बहुत देर खड़े रहे इधर उधर देखकर और बेंच पर बैठ गए। उसने सोचा हो सकता है कोई उन्हें लेने आने वाला हो, या हो सकता है कोई दूसरी ट्रेन से उन्हें एक दो घंटे के बाद जाना हो। वो अपने काम धंधे पे लगा रहा।
आधा दिन बीत गया। दोपहर को जब उसने अपनी स्टॉल बंद की, घर खाना खाने जाने लगा तो देखा वो दोनों दंपति अभी तक उसी बेंच पर बैठे हैं। चला गया। शाम को लौट के आया, टी स्टॉल खोली, ट्रेनें आती रही, चाय बेचता रहा। रात दस बज गए। अब कोई ट्रेन आने का समय नहीं था। उसने अपनी टी स्टॉल बंद की और जाने लगा। फिर नजर पड़ी उस बेंच पर, देखा अभी तक दोनों बुजुर्ग दंपति बैठे हैं। सुबह साढ़े सात बजे से रात के साढ़े दस बजे, पंद्रह घंटे से वो दोनों दंपति उसी बेंच पर बैठे थे। अब उसे शक हुआ। वो गया उनके पास और जाकर कहा, बाबूजी सुबह साढ़े सात बजे आप ट्रेन से उतरे थे, तब से आप दोनों यहीं पर बैठे हैं, आप किसका इंतजार कर रहे हैं? क्या आपको कल सुबह कोई ट्रेन से जाना है? वो बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा, नहीं बेटा, हमें कहीं नहीं जाना है। तो कहा, फिर आप सुबह से यहाँ क्यों बैठे हैं? कहा, बेटा हमारे छोटे बेटे ने इस ट्रेन में बिठा दिया था और कहा था इस स्टेशन पे उतर जाना और यहाँ पर हमारा बड़ा बेटा रहता है, वो तुम्हें लेने के लिए आ जाएगा। हम अपने बड़े बेटे का इंतजार कर रहे हैं कि वो लेने आए। लेकिन हमारे छोटे बेटे ने एक बात और कही थी कि अगर बड़े भैया लेने ना आए और कोई पढ़ा लिखा मनुष्य दिख जाए तो मैं आपको उनके घर का एड्रेस लिख देता हूँ, वो एड्रेस दिखा देना, वो आपको वहां तक छोड़ देंगे। उस व्यक्ति ने सोचा, इतनी रात को अब कौन इन्हें मिलेगा। उन्होंने कहा, बाबूजी एड्रेस क्या है? कहा, बेटा हम दोनों तो अनपढ़ गंवार हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं, मैं देता हूँ। और अपनी धोती में से निकालकर वो एड्रेस की चिट्ठी उनको दी। उस व्यक्ति ने, स्टॉल वाले ने चिट्ठी देखी। चिट्ठी में एड्रेस क्या लिखा था? ये दोनों बुड्ढा बुड्ढी अनाथ हैं, आपके शहर में जो अनाथ आश्रम हो कृपया करके इन्हें वहां छोड़ दीजिए। कितनी दुख की बात है। जिन माता पिता ने जन्म दिया, पाला पोसा, बड़ा किया, उन माता पिता को अनाथ कहकर चिट्ठी में लिखकर कि अनाथ है और आपके शहर के अनाथ आश्रम में छोड़ देना। पहले जमाने में हमारे घर के बाहर बोर्ड लगा होता था, अतिथि देव भव, अतिथि देवताओं का स्वागत है।
लेकिन धीरे धीरे हम पढ़े लिखे होते गए, so called educated, not in the real sense. हमारे घर के बाहर से अतिथि देवता वाला बोर्ड हट गया और हमारे घर के बाहर बोर्ड लग गया वेलकम या तो स्वागतम। लेकिन आज तो हम अपने आप को अंग्रेज समझते हैं। आज बड़े शहरों में चले जाएं, घर के बाहर बोर्ड क्या होता है? Be aware of the dogs, कुत्तों से सावधान, कुत्र्यापासून सावध रहा। कहाँ हमारी संस्कृति थी अतिथि को देवता कहने की, और आज संस्कृति क्या हो गई, अंदर नहीं आना, अगर आओगे भी तो कुत्ते हैं। क्या ये हमारी संस्कृति है? क्या अनाथ आश्रम में माँ बाप को छोड़ना हमारी संस्कृति है? आज से सौ साल पहले जब ये बिजली, ये लाइट, ये पंखे नहीं निकले थे, इंसान झाड़ के नीचे बैठ के रोता था, लेकिन आज एयर कंडीशन में बैठ के भी इंसान रो रहा है। इंसान रो तब भी रहा था, रो आज भी रहा है। अगर इंसान का रोना कोई बंद कर सकता है तो वो एकमात्र आध्यात्मिक ज्ञान, आध्यात्मिकता के अलावा दुख, तकलीफ, ये जो कहीं ना कहीं दूसरी संस्कृति की छाप हमारे पे पड़ गई है, वो नहीं निकल सकती। आज वक्त आ गया है, हमें अपनी जड़ों की तरफ लौट के आना होगा। हमें अपनी आध्यात्मिकता, अपनी संस्कृति की ओर लौट के आना पड़ेगा। आज बहुत जगह ऐसे केस देखने में आते हैं और सुनकर आत्मा कांप उठती है कि क्या ये हमारा वही भारत देश है जो अतिथि देव कहता था। आज माता-पिता भी पराये होने लगे। विचार करिएगा, अपने जीवन में आध्यात्मिकता को उतारिए ताकि आपकी भावनाएं जागृत रहे, आप माता-पिता का सम्मान करें। नमस्कार, ओम शांति।